जब आप कुछ बुरा करते हैं तो आपको आपके कर्मों की सजा जरूर मिलती है। कभी कभी तो कुछ ही क्षणों में। हम सब जानते हैं कि जब हम कुछ ऐसा करते हैं जो कि हमें नहीं करना चाहिए था तो हमें इस बात की चिंता रहती है। भगवान जाने अब हमारे साथ क्या होगा, लेकिन कभी कभी हमें अपने कर्मों की सजा तुरंत ही मिल जाती है, जैसे कर्मा कोई बूमरैंग हो। क्या आपको ये पसंद है? अच्छी बात तो यह है कि कभी कभी इन्हें देखना शायद एंटरटेनिंग हो सकता है। तो पेश हैं कुछ ऐसे उदाहरण जहां लोगों को उनके कर्मों की सजा तुरंत ही मिल गई। हम सभी ने इस परेशानी का सामना कभी ना कभी तो किया ही है। आप टेंशन में हैं क्योंकि आपको इंटरव्यू के लिए देर हो रही है। एक बार सोच के देखिएगा इस बारे में। अगर मैं किसी की पार्किंग में गाड़ी लगाता हूं और उसके कंप्लेन करने पर तू तू मैं मैं करने लगता हूं, गलत बात है ना? और खास करके तब अगर जिसके साथ आपने ऐसा किया है वो आदमी सीन स्पार्लिंग है, एक ट्वीटर जो खुद उस आदमी का इंटरव्यू लेने वाला होता है। क्यों गड़बड़ हो गई ना? प्राइड परेड का रंग और विविधता देखना एक बेहद मनोरम दृश्य है, तभी तक जब तक आप टर्किश पुलिस फोर्स का एक असहिष्णु सदस्य हैं। पानी के टैंकर्स को बाहर निकालो, किसी जीनियस अफसर ने आवाज दी, लेकिन ऐसा करने से उन्होंने और कुछ नहीं बल्कि परेड के ऊपर एक परफेक्ट इंद्रधनुष बनाया जो एलजीबीटी राइट्स का सिंबल है। हिट एंड रन के केसेस बहुत ही पॉपुलर हैं और माना जाता है कि इनकी जगह नर्क में होती है क्योंकि उन्हें उनके कर्मों की सजा मिलती ही है। क्या आपके साथ कभी ऐसा हुआ कि आप कहीं से आते हैं और पाते हैं कि आपकी गाड़ी पर एक बेहद बड़ा डेंट है और आप ये तक नहीं जानते कि ऐसा किया किसने है? लेकिन कभी ऐसा करने वालों को उनके कर्मों की सजा मिलती ही है, जैसा कि ये महाशय जिनकी नंबर प्लेट हादसे की जगह पर ही रह गई। अब कैसे बचोगे भाई? कुछ बेवकूफों का जवाब नहीं। ऐसा इसलिए क्योंकि वे कभी सुधरना नहीं चाहते। एक नजर जरा मेरी चमकदार दिखावटी और हाई एंड स्पोर्ट्स कार को तो देखिए, ये दिखाती है कि मैं कितना महान हूँ। मेरे लिए मेरे स्पोर्ट्स कार इतनी जरूरी है कि मैं आप जैसे किसी आम आदमी की तरह इंतजार नहीं कर सकता। सोचिए जरा इन दो महाशयों को कैसा लगा होगा जब उनकी कार इस गीली सीमेंट में धंसने लगी। उम्मीद है कि अब उनकी अकल ठिकाने आ गई होगी, लेकिन अब पछतात होत का जब चिड़िया चुग गई खेत। कभी कभी पुलिस सिर्फ पुलिस नहीं होते, वे कर्मा पुलिस होते हैं जिनके बारे में रेडियो हेड गाते हैं। इस बंदे को जरा ध्यान से देखिएगा जो सिग्नल लाल होते हुए भी भागने की कोशिश करता है और अगले ही चौराहे पर पुलिस की गाड़ी से टकरा जाता है जो दूसरे रास्ते से आ रही होती है। या फिर इस बंदे के बारे में आपका क्या ख्याल है जो अचानक ही यू टर्न लेता है और एक अंडर कवर कॉप से टकरा जाता है जो जल्द ही अपना रूप उजागर करता है। अगर कर्मा पुलिस इन दो घटनाओं की तरह हमेशा ही हमारे आसपास मौजूद रहे तो शायद फिर कभी अपराध ही ना हो। कुत्तों को अपने मालिकों की ओर से कई तरह के टॉर्चर सहने पड़ते हैं। हम उन्हें उनके गले पर लगे पट्टे से खींचते हैं जब वे दूसरे कुत्तों के साथ रहना चाहते हैं और उन्हें तब इतना प्यार देते हैं जब वे सिर्फ सोना चाहते हैं। कभी कभी तो उनके मालिक हद ही कर देते हैं, लेकिन कुछ ऐसे भी अवसरवादी होते हैं जो मौके का फायदा उठाकर अपने कुत्ते को ठंडे पानी में अपने पैर से ढकेलना चाहते हैं। लेकिन इस महान हस्ती को अपने कर्मों की सजा जरूर मिलनी चाहिए और वो पानी में गिर गया। एक नजर इस कुत्ते की उत्सुकता पर जरूर डालें, अमूल्य है ना। हमने बीच पर कई ऐसे लोगों को देखा है जो वहां रहना डिजर्व नहीं करते। सूरज की रोशनी से लाल हुए इंसान ये सोचते हैं कि बीच उनके लिए खास जगह है जहां वे आराम कर सकते हैं और जितना मन चाहे उतना कचरा कर सकते हैं। सौभाग्यवश कुछ लोगों को अपने कर्मों की सजा मिल ही जाती है, जैसे कि इन महाशय को, जिन्होंने सोचा कि बीच पर पार्किंग करने से उन्हें ज्यादा सहूलियत होगी, इसलिए उन्होंने अपनी गाड़ी कार पार्किंग में बाकियों के साथ नहीं रखी। और अब इन यात्रियों को देख लीजिए जिन्होंने अपनी चार चक्के वाली गाड़ी को समुद्र से बोट निकालने के लिए इस्तेमाल करने की सोची।
अगर एक सुंदर लड़की दारू पी रही हो तो आँखों के लिए इससे मनोरम दृश्य और क्या हो सकता है। इस लड़के को लगा कि इस सीन में कुछ तो मिसिंग है। वो थी उसकी अनोखी बुद्धि और इसलिए उसने सोचा कि वो लड़की की बियर पीते वक्त बोतल को जरा सा धक्का देगा, लेकिन बदले में उसे कुछ और तो नहीं बल्कि लड़की के मुँह से निकला बियर का फुव्वारा मिला। इसको कहते हैं न्याय। कुछ धर्मों में ये मान्यता होती है कि जानवरों में भगवान बसते हैं और उनमें पवित्र आत्मा का वास होता है। इस याक ने भी कुछ तो ऐसे कर्म किए ही हैं, ऐसा इस फुटेज से प्रतीत होता है, क्योंकि जब वो अपने प्रतिद्वंदी को पहाड़ की चोटी से टक्कर मार रहा था तब वो खुद ही असंतुलित होकर गिर गया। हम्म, भगवान सब देख रहा है। पशु चिकित्सक हमेशा से ही कुख्यात प्रैंकस्टर्स में गिने जाते हैं। हमें हमेशा ही लगता है कि जब वे हमारे पशु की जांच की फीस के बारे में बता रहे होते हैं तब वे हमसे मजाक कर रहे होते हैं। इस चिकित्सक ने सोचा कि वो अपने असिस्टेंट की इलास्टिक को खींचकर कुछ हँसी मजाक करने की कोशिश करेगा, लेकिन किसी को इस बात की उम्मीद तो नहीं होगी कि इसका नतीजा क्या होगा। तो पेश है इसका सबसे खराब नतीजा, जो कि इन महाशय के कर्मों का फल है। भले ही हमें किसी बात पर अंधविश्वास हो ना हो, हम सभी हमारी असल जिंदगी में इन चिन्हों को खोजते रहते हैं जिससे हमें हमारी जिंदगी में आने वाली अच्छी और बुरी चीजों के बारे में पता चल सके। लेकिन इस आदमी को इस भ्रमानंद में इसकी जगह तुरंत ही मिल गई। जब उसने सोचा कि वो स्ट्रीट साइन को पंच करेगा तो बदले में वो साइन पलट कर इस आदमी के चेहरे पर ही आ गई। आपको क्या लगता है, क्या उसे अपनी भूल का एहसास हुआ होगा? खुद के नाम की पार्किंग होना हमारे द्वारा प्राप्त की गई उपलब्धियों को दिखाता है। हम सभी का सपना होता है कि हमारी खुद की पार्किंग स्पेस है और उस पर हमारा नाम लिखा हुआ है, लेकिन कुछ लोग ये नहीं समझते कि शॉर्टकट्स अपनाते हैं और ऐसा करने वालों के लिए ये फोटो एक चेतावनी की तरह काम करती है। क्या उन्होंने कभी सोचा होगा कि जब वे अपनी कार के पास आएंगे तो उन्हें कुछ ऐसा देखने को मिलेगा? तो भाई दूसरे की पार्किंग स्पेस में गाड़ी लगाने का यही नतीजा होता है। चोरी करना एक बहुत ही आम जुर्म है और इसके साथ जुड़े नुकसान भी हैं, जो आप इस फोटो को देखकर अच्छी तरह से समझ सकते हैं। ये शायद एक ऐसा केस है जिसे सुलझाने में पुलिस को ज्यादा वक्त नहीं लगा होगा। एक चोर कार की खिड़की तोड़कर चोरी करने के लिए कितना एक्साइटेड होता है, इस बात को आराम से समझा जा सकता है, लेकिन अफसोस कि उसका वॉलेट गिर जाता है और वो अपनी चोरी का सुराग पीछे छोड़ जाता है। इसमें कोई दो राय नहीं कि गाड़ी के मालिक को अपनी टूटी हुई गाड़ी में वो वॉलेट मिल गया और उसने कर्मा पुलिस को तुरंत कॉल कर दिया। पक्षी उड़ सकते हैं लेकिन आदमी के बैग नहीं। समुद्र किनारे के पक्षी कभी-कभी बेहद कष्टदायक साबित होते हैं। उनकी चहचहाट से हमारी सुबह की नींद खराब होती है और कभी-कभी तो वो हमारे हाथों से खाना चुराने की कला में भी माहिर होते हैं, लेकिन इसका ये मतलब नहीं कि उनके साथ ऐसा व्यवहार किया जाए। अब देखिए इसे अपने कर्मों का फल कैसा मिला। पक्षी तो वहां से उड़ जाता है लेकिन आदमी का बैग सीधे समुद्र में जाकर गिर जाता है। आपकी गाड़ी की विंडस्क्रीन से लेकर आपके धूप में सुखाए गए कपड़े, आपका नया टॉप और आपका सर, ये दुनिया के सभी पक्षियों के निशाने पर होते हैं। लेकिन इस पक्षी को अपने कर्मों के फल का मजा चखना ही पड़ा जब उसके ही एक साथी ने उसकी पीठ पर कुछ ऐसा किया जो वो आज तक सबके साथ करते आ रहे थे। उम्मीद है कि अगली बार ये अपने कचड़े को नीचे डालने से पहले दो बार जरूर सोचेगा। कानून से बढ़कर कोई भी नहीं है। इस पार्किंग अफसर को ये बात थोड़ी मुश्किल का सामना करके सीखनी पड़ी। जब पुलिस अपनी गाड़ी के पास वापस आई तो उन्होंने देखा कि उनकी गाड़ी के कांच पर चालान रखा हुआ है और इस बात को लेकर वहां से गुजरने वालों को उन पर इतनी सहानुभूति थी कि उन्होंने तस्वीरें निकालना शुरू कर दिया और उन्हें इंटरनेट पर वायरल कर दिया। क्या आपको भी कभी इस तरह के कर्मों का फल भुगतना पड़ा है? नीचे कमेंट सेक्शन में हमें जरूर बताएं और अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो इसको लाइक जरूर करें। देखने के लिए शुक्रिया।